हेलो दोस्तों, मेरा चैनल पे एक बार फिर स्वागत है और आज मैं एक और नया वीडियो लेकर के आ गया है। तो मेरे पास रिलाइफ का जो है paste है, हेलोजन फ्री paste है, हेलोजन फ्री flux paste है। इसका R L four double two S I M इसका जो है कि मॉडल नंबर है। और इस जो paste है दोस्तों वो बहुत ही अच्छा है। देखिए रिलाइफ कंपनी का है और ये हेलोजन फ्री paste है, जिसे अधिकतर क्या होता है दोस्तों। और मेरे पास एक और भी है, यहाँ पे soldering paste है। देखिए Machanic का है, हम एक बार अच्छा से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग को। देखिए पे solder paste है जो कि Machanic कंपनी का है, जो कि दोस्तों सबसे अच्छा क्वालिटी का है। और इसको जो दोस्तों PPE paste या फिर और कुछ बोल सकते हैं, जैसे इस टाइप का यहाँ पे रंगा है तो ये जो है कि यहाँ पे मेल्ट क्वालिटी में, यानी जो ये जो है कि दोस्तों लिक्विड क्वालिटी में है। और ज़्यादातर जो रंगा रहता है वो दोस्तों वो जो है कि सॉलिड फॉर्म में होता है। तो ज़्यादातर दोस्तों इस्तेमाल होता है रिबॉलिंग, रिबॉल करने में, या फिर कोई भी आईसी है तो उसको रिबॉल करेंगे, या फिर दोस्तों डिजिटल माइक है उसको लगाने में जो काम आता है। तो सबसे पहले हम इसको क्या करते हैं दोस्तों, खोल कर दिखाते हैं। या इसका जो अनबॉक्सिंग है उसको हम तो कर दिए हैं, बट इसका जो ऊपरी लेयर है उसको हम खोल करके दिखाते हैं कि इसके अंदर किस फॉर्म में है और इसका जो क्वालिटी है वो किस टाइप से है। तो सिंपली उस पर का जो परत है इसको हम खोल दिया और इसका जो सिंपली ढक्कन है वो भी हम खोल दिए। तो ढक्कन खोलने के बाद यहाँ पे एक और सील रहता है और दोस्तों इस पर भी लिखा हुआ है मास्टर Machanic, यहाँ पे मास्टर Machanic लिखा हुआ है। और जो कि अच्छा क्वालिटी का है तो इसका पैकिंग थोड़ा अच्छा क्वालिटी में ही होगा। तो इसको भी हम अनबॉक्सिंग करते हैं, यानी इसको जो है कि खोल कर दिखाते हैं कि इसके अंदर कैसा है। तो चलिए, हल्का टाइट है, मतलब हल्का टफ है खोलना। तो देखिए ये जो है कि खुल गया लॉन्ग लॉन्ग प्रेस करने पे। और इसमें देखिए किस टाइप का है, यहाँ पे बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में है। और इसमें चाहे तो आप paste भी हल्का मिला सकते हैं, बट ये जो इसका जो क्वालिटी है वो अच्छा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहाँ पे और बिल्कुल अच्छा, मतलब सबसे अच्छा क्वालिटी का ये है। होता क्या है, कोई कोई में मोटा होगा, बट ये जैसे कि पतला है यानी थिन है, इसका जो क्वालिटी है वो बिल्कुल ही मतलब ज़बरदस्त है, अच्छा है। तो हम आप लोग से यही बोलेंगे कि आप लोग भी अगर रिबॉलिंग वगैरह का काम करते हैं तो इस सब का जो paste है और इसका जो अथी है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे PPE paste या फिर सोल्डर solder paste जो था वो मैं आपको दिखा दिया। अब यहाँ पे ये जो है कि paste है जो कि लिक्विड फॉर्म में है, ये जो है कि हेलोजन फ्री है। दोस्तों ज़्यादातर जो paste होता है उसमें हेलोजन का जो मात्रा रहता है जो कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो यहाँ पे दो प्रोब मेरा मिलता है, जैसे ग्रीन है और एक जैसे कि ब्लैक है। तो यहाँ पे जो है कि मोटा और पतला यानी थिन और जो है कि मतलब बड़ा छोटा रहता है, आपको जिस हिसाब से लगाना है उस हिसाब से आप जो है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सिंपली बैक साइड से इसका जो ओपन है उसको हम खोल दिए। और इसको दोस्तों जैसे सिरिंज होता है जो सुई देने काम आता है, सेम उसी टाइप से इसमें जैसे कि एक पिस्टन मिलेगा। देखिए सिंपली इस प्रकार से आपको जैसे पिस्टन इसके अंदर लगा देना है और ये जो है कि हल्का प्रेस कीजिएगा और आगे की तरफ से जो है कि इसका जो मटेरियल है वो जो है कि आगे निकलते रहेगा। और जब तक निकलेगा दोस्तों तब तक जो है कि ख़त्म ना हो जाए यानी समाप्त ना हो जाए। तो ऊपर का कैप हम निकाल दिए और इधर से आपको जैसे हल्का सा प्रेस करना है। और देखिए प्रेस करने के साथ ही जो है कि आगे किस प्रकार से निकलता है। तो चलिए हम इसका जो पिस्टन है उसको हम इस प्रकार से यहाँ पे प्रेस करते हैं, यानी हल्का दबाव डालते हैं। और देखिए यहाँ पे निकलेगा दोस्तों paste.
और इसमें दोस्तों ज़्यादातर धुआं नहीं निकलता है, बहुत कम ही इसमें धुआं निकलता है। और दोस्तों अदरवाइज जो पेस्ट होता है तो क्यूब है, क्यूब का भी पेस्ट आता है तो वो भी जो है कि अच्छा क्वालिटी का नहीं रहता है, उसमें ज़्यादातर धुआं निकलता है और वो जो है कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो ये हेलोजन फ्री पेस्ट है। और देखिए यहाँ पे इस प्रकार से हम प्रेस किए और यहाँ पे मेरा पेस्ट निकल के आ गया। और चूँकि इसका जो क्वालिटी है वो अच्छा है। और जैसे कोई भी चीज़ है, जैसे सोल्डिंग करना है तो आपको इसको आसानी से इसको सोल्डिंग कर सकते हैं पेस्ट लगा करके। तो जैसे मेरे पास हम डेमो के लिए एक किट दिखाते हैं, तो जैसे किट है, अगर आपको यहाँ पे पेस्ट लगाना होगा तो सिंपली इस प्रकार से यहाँ पे रखिएगा और पीछे से हल्का जो इसका पिस्टन है उस पर दबाव डालिए, यानी प्रेस कीजिए और यहाँ से आसानी से पेस्ट निकलने लगेगा। और यहाँ पे जो है कि आप सोल्डिंग कर सकते हैं आसानी से। और इस जो यहाँ पे इसका जो मेल्ट है यानी जो पीपी पेस्ट है, इसके ऊपर भी हम हल्का सा पेस्ट लगाते हैं और इसको सोल्डिंग करके दिखाते हैं। तो ये दोस्तों होता क्या है कि इसका जो 180 डिग्री है शायद उससे नीचे जो है कि मेल्ट हो जाता है, यानी पिघल जाता है। तो ज़्यादातर माइक जो है दोस्तों ज़्यादा हीट पे लगाने पे क्या होता है कि ख़राब हो जाता है। तो माइक लगाने में जो है कि ज़्यादातर अच्छा ये काम करेगा और कम टेम्परेचर पे जो है कि माइक को आप लोग जो है कि सेट कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो देखिए हम सिंपली इसको अब हम पैक कर देते हैं क्योंकि अब मैंने आपको दिखा दिया। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।